Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे bajaj consumer के बारे में। फ्रेंड्स, इस स्टॉक में कुछ एक चार्ट पैटर्न कुछ एक बिल्ट हो रहा है, तो वो चीज़ मैं आपको जरूर समझाने की कोशिश करूंगा फ्रेंड्स, क्योंकि मैं अभी कुछ काफ़ी सारा स्टॉक्स का एनालिसिस कर रहा था, देख रहा था काफ़ी सारा स्टॉक का चार्ट पैटर्न, उसमें मुझे अभी नजर आया कि bajaj consumer, bajaj consumer में कुछ एक बढ़िया सा पैटर्न डेवलप हो रहा है, वो चीज़ मैं आपको बताने के लिए कोशिश करूंगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है, ये वीडियो को जरूर देख लीजिए, जो कि एक बीस हज़ार रुपये का वैल्यूएबल स्टॉक है, लेकिन चार हज़ार के प्राइस पे अभी ट्रेडिंग हो रहा है। उसको लेना नहीं लेना वो एक मैटर अलग होता है, लेकिन ये एक्चुअल स्टॉक कैसे मैंने सर्च किया और ये स्टॉक क्या है वो चीज़ देखना आपको बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एक एशियन ग्रानाइटो स्टॉक है, ये एक बहुत छोटा सा कंपनी है, लेकिन ये जिस प्राइस पे ट्रेडिंग हो रहा है वो एक्चुअल वो प्राइस के लिए ठीक है कि नहीं है, वो चीज़ आप जाके जरूर ये वीडियो देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। उसमें टेक्निकल पैटर्न भी बहुत बढ़िया से समझाया हुआ है, बहुत अच्छा सा अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है। अगर आपके पोर्टफोलियो में ये सारे स्टॉक है, आपको क्या करना चाहिए, वीडियो जरूर जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल बटन को भी ऑन करके रख लीजिए और न्यू वीडियो के लिए, ठीक है। और उसके बाद में और यहाँ पे जो काफ़ी सारे नया हमारा सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं तो उनके लिए यहाँ पे एक प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में ज़रूर विजिट कीजिए। अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक रहेगा, कौन से टारगेट पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए, उसके लिए आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे पोर्टफोलियो रिव्यू भी देख सकते हैं और यहाँ पे काफ़ी सारा जो हम चार्ट पैटर्न कैसे हम मतलब कैसे हम चार्ट को रीड करते हैं वो सारा चीज़ यहाँ पे समझाया हुआ है, कैसे स्टॉक सिलेक्शन करते हैं वो भी समझाया हुआ है, जीटीडी ऑर्डर कैसे सेट करते हैं वो सारे चीज़ डिटेल डिटेल यहाँ पे समझाया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। जो बात करेंगे इसके इस वीडियो में हम डिटेल एनालिसिस तो इसका नहीं करेंगे, क्योंकि हमने बहुत बार वीडियो बनाया है bajaj consumer के बारे में। उस टाइम पे काफ़ी सारा फ्रेंड्स मुझे बोल रहे थे कि आप क्यों ऐसा वीडियो बनाते हो, ऐसा वीडियो में तो अभी तो ये स्टॉक में कोई भी फ्यूचर नहीं है, आप क्यों वीडियो बनाते हो। मेरा वीडियो बनाने का ये रीज़न हमेशा नहीं होता है फ्रेंड्स कि आपको स्टॉक हमेशा बाय करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं वीडियो बनाता हूँ कहीं पे काफ़ी सारा फ्रेंड्स का ये भी सवाल होता है कि मेरा ये लेवल पे बाइंग है सर, क्या कर सकते हैं भाई, मेरा ये लेवल पे बाइंग है, मेरा इतना अपर लेवल पे मैं बाय करके चला हूँ, मुझे क्या करना है। मैं उसके लिए भी कभी-कभी वीडियो बनाता हूँ। मुझे जहाँ पे ऐसा लगता है कि काफ़ी सारा फ्रेंड्स अपर लेवल पे बाइंग करके फंसे हुए हैं, बाइंग करके होल्ड करके रखे हुए हैं वो स्टॉक को, तो उनका मन में विचार है कि अभी मार्केट में एक ये, ये स्टॉक में बहुत पिटाई हो रहा है, ये स्टॉक को सेल करके निकल जाते हैं, इस स्टॉक में कोई फ्यूचर नहीं है। ऐसा कभी-कभी उनके मन में सवाल आता है। उस चीज़ को मैं क्लैरिफाई करने के लिए वीडियो बनाता हूँ। हमेशा हर एक वीडियो का प-, पीछे का राज ये नहीं होता है कि उसमें पोजीशन बनाना है, ठीक है। मैंने ये चीज़ क्लियरली भी मैंने उस वीडियो पे बताया था, जिन्होंने अपर लेवल पे बाइंग करके बैठे हुए हैं उनको जरूर होल्ड करना चाहिए, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो को जाके देख सकते हैं।
चैनल पे मिल जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। ये स्टॉक का ओवरऑल एक बार देख लेते हैं, अगर डिटेल एनालिसिस चाहिए वहाँ पे जाके देख सकते हैं। अगर लॉन्ग टर्म होल्डिंग में आपने रखे हुए हैं, अगर आपका बहुत अपर लेवल का बाइंग है तो आपको वो वीडियो भी जरूर रेफर करना चाहिए। अगर हम देखेंगे देखेंगे तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, आरओसी देखिए थर्टी सेवन में, किस बेसिस पे बता रहा था स्टॉक का हमेशा मैं आरओसी देखता हूँ, ठीक है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखेंगे, उसके बाद में डेट टू इक्विटी रेशियो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। ये इस कंपनी में डेट भी बिल्कुल नहीं था और कंपनी बहुत मतलब चीप वैल्यूएशन पे चल रहा था। अगर कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग देखेंगे थर्टी एट परसेंटेज का प्रमोटर होल्डिंग था, ठीक है ना। तो ये सारे पैरामीटर देखने के बाद में मुझे ऐसा लगा, डिविडेंड यील्ड देखिए four point nine two percentage का डिविडेंड यील्ड है, बल्कि हम डिविडेंड यील्ड इसको कैलकुलेट इसी नहीं कर, इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि हम swingtrading के लिए प्रीफर किए थे ये स्टॉक के लिए। ये स्टॉक में मैंने तो लॉन्ग टर्म के लिए मैंने बोला भी नहीं हूँ कि इसमें पोजीशन बना के चलेंगे बोल के, ठीक है। तो जहाँ तक का ये डिटेल एनालिसिस है वहाँ से जाके आप देख सकते हैं दूसरा वीडियो से, ठीक है। इसमें हम टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करेंगे फ्रेंड्स। मैंने उस टाइम पे बताया था फ्रेंड्स, अगर आप स्टॉक में इसमें पोजीशन बना के चलते हैं यहाँ पे एक बढ़िया सा गेन मिल सकता है, मुझे ऐसा लग रहा था उस टाइम पे मैंने बताया था आपको, यहाँ पे इस किसी लेवल पे बताया था। लेकिन अगर मैंने वहाँ पे बाइंग के लिए बोला था तो कौन सा लेवल पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए था उस टाइम पे मैंने बताया था। यहाँ पे देखिए जो है रेड कलर का लाइन है हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है, और ये जो ब्लैक कलर का लाइन है टू हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है। ये कैसे मूविंग एवरेज सेट करते हैं उसका सारे इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है फ्रेंड्स, जरूर आप डिस्क्रिप्शन विजिट कीजिए, आपको इंपॉर्टेंट वीडियो वहां से मिल जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। जहां तक का यहाँ पे देखेंगे, मैंने उस टाइम पे किस बेसिस पे बताया था, यहाँ पे बहुत बड़ा सा करेक्शन हो चुका था, ठीक है। अगर अभी भी देखेंगे, अभी लेटेस्ट हाई से अभी कितना परसेंटेज करेक्शन हुआ था वो एक बार देख लीजिए, जो लेटेस्ट हाई है यहाँ पे, ठीक है। अभी का लेटेस्ट हाई से अगर आप देखेंगे स्टॉक में, जब मार्केट पूरा रिकवर करके जा रहा था उसके बावजूद भी ये स्टॉक में देखिए फोर्टी फोर परसेंटेज का करेक्शन हो चुका था, ठीक है। अगर इसका ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, ऑल टाइम हाई से स्टॉक कितना परसेंट करेक्शन पे मिल रहा था हमें देखिए, अगर ऑल टाइम हाई से हम बात करेंगे स्टॉक में कितना परसेंटेज करेक्शन था, देखिए यहाँ पे ऑल टाइम हाई है 524 के पास में। तो उसके बाद में अगर हम देखेंगे स्टॉक में एक 65 परसेंटेज का करेक्शन आ चुका था। वो तो जाहिर सी बात है, अगर किसी के पास में भी ये स्टॉक रहेगा ना वो इमीडिएटली निकल जाएगा, इतना बड़ा करेक्शन कोई भी नहीं रुक सकता, ठीक है। लेकिन मैं हमेशा कभी भी स्टॉक को ऑल टाइम हाई के पास में पर, मतलब बाय करने के लिए कभी भी रिकमेंड नहीं करता हूँ। आप कभी भी कोई भी वीडियो देख लीजिए, आप बोल सकते हैं कि आपने ये वीडियो में बताया हो कि ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, आपने बोले हो कि मतलब बाय करके चलो बोल के, ऐसा अगर है तो आप बिल्कुल बोल सकते हैं। मैं इसलिए अवॉइड करता हूँ कि ऑल टाइम हाई के पास में बाय नहीं करते हैं, ठीक है। हमेशा स्टॉक में करेक्शन के बाद में हम पोजीशन बनाते हैं, और सारे क्वालिटी स्टॉक में अगर है तो क्वालिटी स्टॉक में हम पोजीशन बनाते हैं कि चलो 200 डे मूविंग एवरेज के पास में, 100 डे मूविंग एवरेज के पास में ले सकते हैं। जैसे बहुत सारा क्वालिटी स्टॉक है, जैसे कि पिडिलाइट की बात करेंगे, ठीक है, डी मार्ट की बात करेंगे, वो सब स्टॉक में हम ले सकते हैं थोड़ा बहुत। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पे कौन सा टारगेट पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। काफ़ी सारा फ्रेंड्स बोले काफ़ी देर से आप ऐसे ही बात करते जा रहे हो। आपको इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ मैं किस बेसिस पे बता रहा हूँ कि यहाँ पे बाय मतलब आपको क्या पैटर्न डेवलप हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या वॉल्यूम यहाँ पे उठाया जा रहा है, देख रहे हैं ना यहाँ पे। देखिए किसी को तो पता चल रहा है ना कि ये स्टॉक में बहुत चीप वैल्यूएशन पे मिल रहा है, इसीलिए तो यहाँ पे वॉल्यूम उठाया जा रहा है। देखिए ना कितना बढ़िया सा वॉल्यूम यहाँ पे चार पाँच दिन से लगातार बाइंग होते जा रहा है। जहाँ पे मार्केट में करेक्शन चल रहा है उसके बावजूद भी पांच कैंडल बन चुका है पूरा जबरदस्त वॉल्यूम के साथ में, बुलिश कैंडल है, ठीक है, ग्रीन कैंडल बन चुका है, तो ये एक पॉजिटिव साइन है, ठीक है। उसके बाद में देखेंगे जहाँ पे इतना बड़ा सा वॉल्यूम होता है वहाँ पे रैली आता है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे कौन सा लेवल पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए फ्रेंड्स, ये लेवल पे बिल्कुल अगर आपको, अगर आप प्रॉफिट में हैं तो अगर ये नीचे की लेवल पे कहीं पे बाई किए हुए हैं फ्रेंड्स, ये लेवल पे बिल्कुल आप प्रॉफिट बुकिंग करके चल सकते हैं। ये लेवल मुझे लगता है ये इमीडिएटली दिखा सकता है। इमीडिएटली मतलब नहीं है कि एक महीने का अंदर इमीडिएट मतलब मैं बोल रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अगर देखेंगे तो ये स्टॉक का जो टारगेट है मुझे लगता है थ्री मंथ्स में बिल्कुल अचीव हो सकता है। ये थर्टी एट परसेंटेज का टारगेट आपको थ्री मंथ्स में भी मिल सकता है, जो टेक्निकल पैरामीटर से जो मुझे नजर आ रहा है, ठीक है, जिस हिसाब से मुझे लग रहा है यहाँ पे थ्री मंथ्स में बिल्कुल आपको थर्टी एट परसेंटेज का गेन मिल सकता है। अगर आप इसमें इमीडिएटली एक swing trade, अगर पोजिशनल swing trade बनाने के लिए अगर आपको फंडामेंटली स्ट्रांग लगता है ये स्टॉक, तो उस हिसाब से आप बाय करके चल सकते हैं, लेकिन छोटा सा इन्वेस्टमेंट कीजिए क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं जो कि आपका टू परसेंट तक लेके चल सकते हैं। अगर ज़्यादा से ज़्यादा अगर इन्वेस्टमेंट करना है फाइव परसेंट से कभी भी ज़्यादा नहीं करने का कोई एक भी स्टॉक में, ठीक है। तो इसमें अगर इन्वेस्टमेंट करेंगे आपको थर्टी एट परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। और जिसको प्रॉफिट बुकिंग करना है ये लेवल पे पहले आपको ये टारगेट अचीव हो सकता है। अगर फिर भी थ्री मंथ से अगर सिक्स मंथ्स भी लग जाए, बढ़िया सा गेन होता है फ्रेंड्स, थर्टी एट परसेंट कोई कम नहीं होता है, बढ़िया सा गेन होता है, ठीक। यहाँ पे पहला टारगेट के ऊपर आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है, ठीक है। जो सेकंड टारगेट है फ्रेंड्स, ये टारगेट पे सेकंड टारगेट पे आप प्रॉफिट बुकिंग करके चल सकते हैं, ठीक है। ये जो कि लेटेस्ट हाई है, ठीक है। यहाँ तक अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं, ठीक है, तो यहाँ तक का कितना परसेंटेज का गेन है अभी क्लोजिंग प्राइस से देख लीजिए। क्लोजिंग प्राइस से अगर यहाँ तक का आपका पोजीशन रहता है आपको सिक्सटी परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये मुझे ऐसा लग रहा है ये जो सिक्सटी परसेंटेज का गेन है आपको एक साल में कवर हो सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है उससे पहले भी हो जाए, लेकिन हमारा जो प्रोबेबिलिटी है मुझे लगता है शायद एक साल से कम में हो जाएगा इसका प्रॉफिट आपको अचीव हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन अगर आप रिस्क की बात करेंगे कि रिस्क कितना परसेंटेज है, क्योंकि देखिए यहाँ पे मैं दो पैरामीटर को देख के जज कर रहा हूँ कि ये स्टॉक में हम पोजीशन बना के चल सकते हैं। जो पहला पहला जो चीज़ है यहाँ पे हमें बिल्कुल लगातार पांच कैंडल बन चुका है जो कि ग्रीन कैंडल, ठीक है, एक बुलिश पैटर्न बन चुका है ऑलरेडी, यहाँ पे सपोर्ट ले चुका है, ठीक है। अगर जहां तक कि हम रिस्क की बात करेंगे तो आपको रिस्क कितना परसेंटेज है वो भी देख लीजिए। अगर हम यहाँ पे बॉटम की बात करते हैं, यहाँ पे इलेवन परसेंटेज का रिस्क है, आपको रिवार्ड कितना है, सिक्सटी परसेंटेज का रिवार्ड है।
तो वो रिस्क रिवार्ड रेशियो भी एक बार कैलकुलेट कर लीजिए, उसी बेसिस पे पोजीशन बनाइए, कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाना है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो फ्रेंड्स आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। उसके साथ में इंपॉर्टेंट जो वीडियो का लिंक है और जो बुक्स है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जरूर विजिट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।